नमस्कार दोस्तों, दिवाली investment आइडिया पिछली बार भी दिवाली पे दिया था, आप लोग जो पुराने सब्सक्राइबर हैं उनमें से एक आइडिया दिया था जिसमें से ये था, ये पानी की बात नहीं कर रहा, दूसरी चीज़ की कर रहा हूँ। आप लोग समझ गए होंगे तो कमेंट सेक्शन में देना। सेबी रजिस्टर्ड investment एडवाइज़र नहीं हूँ मैं, नाम वाम कुछ नहीं लेता, समझदार को इशारा काफ़ी है और मैं अपनी ओपिनियन बना रहा हूँ ताकि आप इसको अपना दिमाग यूज़ कर सकें, ठीक है। तो अब वो शेयर वेयर के आइडिया जिनको चाहिए वो मेरा क्लैरिटी फॉर यूथ चैनल है, उस पर आप जाना छुटकू चैनल पे और वहाँ देख लेना, वहाँ पे मैं वीडियो डाल दूँगा एंड उसको आप ज़रूर देख लेना। जो जो सब्सक्राइब नहीं करें वो चैनल बहुत अच्छा चैनल है, बहुत अच्छी चीज़ें हैं उसमें भी, आपको मज़ा आएगा। तो मैं आज यहाँ investment आइडिया जो बताने आया हूँ वो एक यूनिक आइडिया और एक ही चीज़ बताने चाह रहा हूँ, कोई मैं ऐसे दस चीज़ें नहीं बताऊँगा, लोग five ten twelve one, only one, but it is unique, ठीक है। एंड पेशेंस के साथ जुड़े रहना, भावना को समझना, इम्प्लीमेंटेबल प्रैक्टिकल है। पूरे चैनल का एक हर वीडियो में आप एक चीज़ देखना बहुत ही इम्प्लीमेंटेबल होगी और सिंपल होगी। इजी मैं नहीं बोलता, बिल्कुल क्लेम नहीं करता, लेकिन इम्प्लीमेंटेबल और simple, simple to understand. Easy ज़रूरी नहीं है हो। एंड बहुत चीज़ें लाइफ में ऐसी होती हैं जो सिंपल होती हैं और ईजी नहीं होती, तो ये समझें क्या है ये investment. ये investment है जी realestate. अब realestate क्या बकवास कर रहा है, realestate तो बोलता रहता है, ये यूनिक क्या है इसमें, उसको करने का तरीका यूनिक बताने वाला हूँ, आप समझ रहे हैं। realestate तो यूनिक नहीं है, पर एक यूनिक तरीके से इन्वेस्ट करना बता रहा हूँ, और जो लोग नहीं कर पा रहे, बहुत लो टिकट अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं। जिसने एक घर ले लिया है कहीं, किसी ने एक ले लिया, वो और इतनी जल्दी ले नहीं सकता। realestate अप साइकिल में है, अपॉर्चुनिटीज़ बहुत अच्छी, बहुत लोग जुड़ते हैं, कहते हैं कि मैं ये ले नहीं पाऊंगा, मैंने वो ले लिया और जो मैंने वो लिया उससे ज़्यादा अच्छा निकल रहा है, पर लग रहा है, पर अब मैं ले नहीं सकता क्योंकि मैंने वो ले लिया। क्योंकि अल्टीमेटली मिडिल क्लास जो है भाई, लिमिटेशन तो है ना, पचास साठ सौ प्रॉपर्टी तो नहीं ले सकती। जो बहुत रिच क्लास होती है, H N I high net worth individuals होते हैं, उनके पास धन होता है एंड वो हर अपॉर्चुनिटी पे लपक के रिच गेट्स रिचर वाली चीज़ सुनी है आपने। तो मैं यहाँ मिडिल क्लास ऑडियंस के लिए, मेरा कोर ऑडियंस के लिए मैं एक चीज़ ये बताना चाहूँगा यहाँ पे कि आप भी वो कर सकते हैं फ्रैक्शनल ओनरशिप में। अब फ्रैक्शनल ओनरशिप में मैं ये नहीं बोलूँगा कि कोई मैं फंड मैनेजर खुद हज़ार करोड़ कर रहा हूँ और आप उधर पैसा डालें तो realestate investment trust वाली बात हो जाएगी, वो तो वो जो कमर्शियल में डालते हैं वो अलग है, वो लिस्टेड है। दूसरे वो सेबी कंट्रोल्ड है, बाकी चीज़ें सेबी कंट्रोल में, उनमें भी नहीं डालूंगा। मैं ये कहूँगा अपने परिवार में आप करो, अपने भाई के साथ, अपनी बहन के साथ, जीजा जी के साथ, जीजा जी का कौन सा साला जी साली जी के साथ, माता पिताजी के साथ, चाचा चाची के साथ, मामा मामी, डिपेंडिंग ऑन आपके संबंध किसके साथ कैसे हैं।
ब्लड रिलेशंस में आप हर प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर सकते हैं दो जने महिलाओं के नाम पे। उसमें ये लोग कहते हैं नहीं हमारी लड़ाई होगी, अरे लड़ाई तो मियाँ बीवी की भी हो जाती तो भी प्रॉपर्टी लेते हैं ना, डाइवोर्सेस भी होते हैं, उसमें लीगैलिटी पे तो कोई भी फर्क नहीं पड़ता। सौ रुपये की प्रॉपर्टी है, आपने तीस रुपये लगाया, आपका तीस, मम्मी जी से पच्चीस रुपये लिए तो पच्चीस परसेंट मम्मी जी का, और जो बड़े भैया जी हैं या छोटे भैया जी हैं या छोटी बहन बड़ी बहन जो ज़्यादा पैसे कर रहे हैं उनका पैंतालीस हो गया आपका, उसी रेशो में रेंट खा लेना या उसको बेच के अपने गेन्स एडजस्ट कर लेना। कैसा आइडिया लगा आप लोगों को? <coughs> नहीं ठीक तो है, बट उसकी वाइफ अलाउ नहीं करेगी या मेरी नहीं करेगी, ये समझ में आएगा। अच्छा मुझको समझ में आएगा, हो सकता उनको समझ में ना आए। ये चैलेंज है। तो आइडिया सिंपल है, बहुत अच्छा है, डुएबल है, इम्प्लीमेंटेबल है, पर इजी नहीं है। माता पिता को आपको ये सब चीज़ें मैं प्लेटिनम मेंबर्स को सिखा रहा हूँ, क्यों जब भी आप ये प्रपोजल लेके जाएंगे वो एक काउंटर आर्गूमेंट का कलेश है यार, हम तो एफ डी एफ डी खेलते हैं बीस लाख की। समझाने के लिए आपको नॉलेज चाहिए प्रोडक्ट की भी, और जनरली क्या हो रहा है। जैसे माता पिता को अगर आप बोलेंगे कि भाई आपका बीस लाख की एफ डी है, अगर आपको एक लाख ब्याज आ रहा है साल का उसका, तो अगर आप वो ब्याज खा जाते हैं पर मंथ तो आपकी अगले साल भी एफडी बीस लाख की है। और अगर आप चाहते हैं कि वो एफडी बीस लाख की इक्कीस लाख की हो जाए तो फिर आपको पर मंथ कुछ नहीं खाना। आपको यही चीज़ बतानी है माता पिता को कि रियल एस्टेट में कैपिटल एप्रिसिएशन भी मिलेगा, आपका बीस भी पच्चीस तीस चालीस पचास की तरफ जाएगा, प्लस आपको हर मंथ भी कुछ मिलेगा। और जैसे जैसे ज़िंदगी जाएगी, ज़िंदगी देखो माता पिता साठ पैंसठ के बड़े एफडी करके बैठे हुए हैं, नाइन्टी फाइव ईयर्स तक के जिएंगे, तीस साल में साइबर हब में चार जने खाना खा के आ जाएंगे उस एफडी का। तीस साल बाद साइबर हब गुड़गांव में एक जगह है, अच्छा महंगा खाना पीना रहता है वहाँ पे, तो वहाँ के अच्छे को पंजाबी ग्रिल में आप जाएंगे <coughs> चार जने, तो ये महंगाई हो जाएगी। और टकीला शॉट लगा लिए जो ये वाले काम दूसरे काम करते हैं जो लोग, वो तो फिर उसमें होगा भी नहीं। मैं थर्टी थर्टी फाइव ईयर्स की बात कर रहा हूँ, इन्फ्लेशन को एडजस्ट करके। सुनने में लोगों को लग रहा होगा ये क्या बकवास कर रहा है। आप मुझे बताओ, आज से तीस साल पहले नाइनटीन एटी नाइन एट या एट नाइनटीन नाइन्टी जो लिबरल ये इंडिया की नाइन्टी वन में हुआ था मनमोहन सिंह का बजट, उससे पहले कोई बोलता कि एक टाइम का खाना दस हज़ार रुपये का होगा, जब लोगों की ग्रुप पे अधिकारियों की तनख्वाह मेरे ख्याल तीन चार हज़ार रुपये होती थी, स्टार्टिंग शायद दो ढाई तीस सौ पैंतीस सौ पच्चीस सौ होती थी, तो आप कैसे यकीन करते? आज उनकी तनख्वाह ढाई लाख है, तो वो चार गुना का ही तो फॉर्मूला लगा रहा हूँ। जब ग्रुप अधिकारी की ढाई हज़ार तनख्वाह थी उस टाइम उसको बताया जाता तीस साल बाद दस हज़ार रुपये का तो खाना आएगा एक टाइम का, चार जनों का, गुड़गांव में एक जगह, कहेंगे विच गांव, विच गुड़गांव।
अब वही तो मैं बोल रहा हूँ, तीस साल बाद होशो हवास में बोल रहा हूँ, कैलकुलेशन और सीधा फॉर्मूला बता रहा हूँ मैं आप लोग को। तो फ्रैक्शनल ओनरशिप आप लोगों को लेनी है और मम्मी पापा को बोलना है कि भाई कुछ इनहेरिटेंस का भी दे दो, इतने सेल्फिश क्यों हो रहे हो, एक ऐसी चीज ले लो आप, क्योंकि आपका जो बीस लाख है आप फिर इसमें भी डिप मारने शुरू कर दोगे और आप by the time you hit seventy five ठन ठन गोपाल हो, मम्मी जी पापा जी, फिर हमसे मांगोगे। माँ बाप को ये बताओ कि हम सेल्फिश नहीं है, हमें नहीं चाहिए, लेकिन आप ही की लाइफ नहीं पूरी होगी, फिर आप हमसे मांगोगे तो फिर मेरी बीवी जीने देगी जिस पे आप अत्याचार करती थी, करती हो या करना चाहती हो या कोशिश तो करती हो या नाराज़ हो थोड़ी सी या मुंह बन जाता है या कोल्ड वॉर है। मतलब मैंने सारे बता दिए, इन पांचों में से कोई तो चल ही रहा होगा आपका और आपकी माता श्री का, या चला होगा। तो जब बोलो जब ये हमारे बच्चे बड़े हो जाएंगे और ये शादी हमारी वाली भी तीस साल की हो जाएगी और ये बहू रानी भी दबंग हो जाएगी कि अब तीस साल में क्या कुछ मेरा उखाड़ेगा, तो फिर आपका कहाँ से सेवा होगी? मम्मी जी, ओ पापा जी, ऐसे बात करते हो? नहीं, ऐसे बात करने में तो हमें डर लगेगा, शर्म आती है। बहुत लोग मुझे कहते हैं आपकी सारी बातें अच्छी हैं पर हम अपने माता पिता को कैसे बताएं। बोलो नफरत की निगाहों से देखो इस पागल आदमी की बातें, ऐसे बोल दो। बोलो मैं बिल्कुल यकीन नहीं करता पापा मम्मी, सुन लो इसको, बिल्कुल नफरत की निगाहों से देखा है मैंने वीडियो, आप भी नफरत की निगाहों से लिखो और कमेंट सेक्शन में जाके थू थू बोलो तू हमारा इंडियन सिस्टम खराब कर रहा है, ऐसे लिखो, लिखो ना, बोलो, अपने आप समझ में आ जाएगा माता पिता को क्या बोल रहा हूं, क्योंकि जो बात सही है वो सही है। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन सिक्स ज़ा इंटू सिक्सटीन टू फिफ्टी सिक्स, तो वो मैथ का फॉर्मूला तो चलेगा ही ना भाई, वो थो-, थोड़ा ना कोई गलत कर सकता है। जितने आप सिक्सटीज में एफडी करके बैठे हो, रियल एसेट्स में आ जाओ। मुझे बिल्कुल यकीन है कि बीस लाख में कोई प्रॉपर्टी नहीं आती, पच्चीस लाख में कोई प्रॉपर्टी नहीं आती, पंद्रह लाख में कोई प्रॉपर्टी नहीं आती, लेकिन क्या परिवार में तीन चार जने मिलके ले सकते हो? क्या माता पिता अपना पंद्रह परसेंट हिस्सा ले सकते हैं? कौन सा धोखा होगा बेटा बेटी, कौन सा धोखा करेंगे आप लोग के साथ? आपने बीस लाख लगाए एक करोड़ की प्रॉपर्टी में, आपको बीस परसेंट हिस्सा मिल गया, कल को बीस परसेंट किराया आ गया, लाइफ लॉन्ग वो किराया उम्र भर बढ़ता रहेगा। तीस साल पहले क्या किराया था प्रॉपर्टियों का, आज क्या है पूछ लो। आपकी एफडी के रेट क्या दोबारा अठारह परसेंट की तरफ तो नहीं जाएंगे? अगर आपका किराया चार परसेंट पे भी शुरू होता है अच्छी प्रॉपर्टी का, जो आज अंडर कंस्ट्रक्शन में लेते हो, फिर कैपिटल एप्रिसिएशन होता है, इस पैसे पे डला हुआ यहाँ तीन साल बाद रिटर्न चार परसेंट चार टका आता है, वो आठ साल, साढ़े आठ साल, नौ साल बाद आठ परसेंट हो जाएगा, क्योंकि हर साल रेंट छः सात परसेंट तो बढ़ते ही हैं, बढ़ेंगे एवरेज। किसी साल कोविड हो गया तो कम भी हो गए, लेकिन एवरेज छः सात परसेंट, तो वो रियल रिटर्न्स हैं।
इन्फ्लेशन भी पैसा खाती है आपका पड़ा पड़ा, पर रियल एसेट्स वैसे रहेंगे तो आपका बुढ़ापा ठीक रहेगा। ऊपर से क्या है, आपके पास एक रियल एसेट्स है तो वो बच्चों को और बच्चों का भी उसके अंदर है, किराए विराए वो देख लेंगे, और उनको भी लगेगा, बच्चों को भी तो लगेगा कि कुछ तो छोड़ के जा रहे हैं, ये नमस्ते इनकी और अच्छी करें हम। अरे तू क्या सिखा रहा है, क्या सब पैसा ही प्यार होता है, ये होता है। अरे भैया तुम एफडी अपनी तोड़ोगे, इनसे पैसा मांगोगे तो आप लोगों की जो सीनियर सिटीजन हैं या बनने वाले हैं अगले पाँच दस साल में, जो पचास क्रॉस कर गए हैं, उनके लिए मैं भविष्य ये चीज़ बता रहा हूँ कि a family which invest together stays together. मेरा एक वीडियो बहुत वायरल टाइप सा हो रहा है, वाई भाऊ बेटा शुड नॉट स्टे, आप लोगों ने नहीं देखा तो देख लेना, ठीक है, विद पेरेंट। मैंने वो वो चढ़ती बस में वीडियो नहीं सुना, पेशेंस किसके पास है, टाइटल देख के कमेंट कर दो या चालीस सेकंड, तू हमारे इंडियन कल्चर को, कौन सा कल्चर भाई, सारे कल्चर जानता हूँ, एग्रीकल्चर से लेके पंद्रह हज़ार पुराने वाले, पूरा सुन तो लो। मैंने बोला माता पिता के बगल में पड़ोसी बन के रहो, अब वो पड़ोसी आपको रेंट पे रहना है या खरीद के रहना है वो आपकी मर्जी, उन्हीं की नहीं नहीं सेम में ही रहेंगे, एक ही किचन होगी हमारी, ऐसे ही रहेंगे हम तो। उस पर फॉलो अप वीडियोस बहुत बनेंगे। पहले तो मैं डिप्लोमेटिक तो देखो, मैं the community which I come from, the state which I come from, मेरा नाम आप जानते हैं, is not known for diplomacy as such, ठीक है, the state and the community, ठीक है। पर फिर भी थोड़ा आदमी सुहाता हुआ करता है कि यार कहीं ज़्यादा लोगों को, बट कई बार क्या होता है समाज में थोड़ा ट्रांसफॉर्मेशन है, लोगों को दिखाना है, बिकॉज बहुत लव एंड अफेक्शन मिल रहा है, एंड वो मैं मिशन ही बना दूंगा अब। और मिशन बनाने के लिए एकदम एक्सट्रीमली बोलना पड़ेगा, एंड बहुत, और जब तक लोगों के बिलीफ सिस्टम्स क्रश नहीं होंगे ये वाले, क्योंकि जब आप वो एसेट बनाएंगे ना तो वो एसेट हो सकता है आपका बेटा बहू का ही एसेट बन जाए जिसमें आपने पैसे लगाए हैं और आपके बड़े भाई ने लगाए हैं, और उससे आप उस हिस्से का जायज़ रेंट ले लो। हाँ, अपने बच्चे से रेंट कैसे लेंगे, अपने बच्चे को तो अपनी छत के नीचे रख के ही चक्की पीसिंग कराने का मज़ा आता है, दूसरी छत पे दे देगा तो फिर ऐसे क्या होगा। और लोगों ने कमेंट्स भी लिखे, बेटा बहू को अलग रहने की आदत होगी तो फिर तो फिर <laughs> आपको गाड़ी में चलने की आदत होगी तो पैदल कैसे चलेंगे, चल लेते हैं जब चलना होता है, है? तीन टाइम खाने की आदत होगी तो एक दिन दो टाइम कैसे खाएंगे। बहुत मज़ा आ रहा है मुझे, आप लोग को आ रहा है तो आप बताओ। ये investment आइडिया है इस दिवाली, मिलके प्रॉपर्टी लें, अकेले नहीं खरीद सकते। अकेले पैसे देते भी जोर लग रहा है, मुझे ये भी पता है। माँ बाप कहते हैं बीस लाख की एफडी करा रखी है, मेरे बुढ़ापे का सहारा है, मैं तेरे को प्रॉपर्टी लेने में दे दूं तो मेरा क्या होगा। अरे भाई अपना नाम करा लो और सीधा सीधा बोल दो, बेटा ऐसा है पैंतीस हज़ार किराया बनता है उसका, तूने पचास परसेंट दे रखे, तूने लोन लिया है, अपनी वाइफ से लिया है, वाइफ ने दिया है, कि हमें कोई लेना देना नहीं, हम बीस परसेंट लगा रहे हैं प्रॉपर्टी में, किराया पैंतीस बनता है, तो उस हिसाब से सात हज़ार हमें दे देना बस। और फिर जो साल का पाँच सौ रुपये, तीन सौ रुपये, पाँच सौ रुपये जो बढ़ेगा, ऐसी डील कर लो। और जो बेटा है उसको क्या तकलीफ हो रही है, मिल रहे हैं ना उसको पैसे, उसको देना तो कुछ नहीं, किराया देना है ना थोड़ा सा, और वो अपना कर लेगा हिसाब। और बाद में एट सम स्टेज आप उनका हिस्सा खरीदो। और जो कंपनीज होती है उनमें भी तो ऐसे ही होता है, प्रमोटर शेयर दे देता है, लिस्टिंग हो जाती है, फिर प्रमोटर बाय बैक भी कर सकता है। कल को बच्चा और उसकी वाइफ जैसे है, वो बोले जी यार ऐसा है, हमें तो ये ना पूरे नाम चाहिए बिकॉज भी बीस बीस परसेंट, तो जो उस टाइम की वैल्यूएशंस के हिसाब से बीस परसेंट की हिस्सेदारी ट्रांसफ़र कर लो। मान लो फ्लैट बढ़कर उतने के एक रेट का हो जाए तो उसमें जो बीस परसेंट हिस्सा था उसको मार्केट रेट पे खरीद लो। एंड ब्लड रिलेशंस में जैसे हरियाणा में, अभी यूपी में भी हो गया, बहुत स्टेट में भी हो रहा है, transfer is free of cost. वो लॉयर <coughs> दो चार हजार रुपए लेगा, अरे ले तो सही प्रॉपर्टी, लो तो सही। सब आदमी क्या कर रहे हैं, थोड़ा वीडियो लंबा होगा लेकिन एग्जाम्पल्स के तहत में समझाना पड़ेगा, क्योंकि ये सारी चीजें आपको अपने माँ बाप और दूसरों को बताने। आर्गूमेंट में क्या होता है, आप अच्छे प्रिपेयर्ड होके जाओगे, पांच रीजनिंग बताओगे, अगला आदमी के पास एक ही रीजन होगा, वो वेल प्रिपेयर्ड नहीं है, मैं आपको वेल प्रिपेयर्ड कर रहा हूं। तो इसको ध्यान से सुनो। हर आदमी कोई डीमैट अकाउंट में पाँच लाख लेके बैठा है, शेयर खेल रहा है, भैया तुम पाँच लाख से शेयर खेलोगे ना, तुम कभी अमीर नहीं बनने वाले। शेयर में इन्वेस्ट करना चाहिए, खूब करना चाहिए, बट एक पोर्टफोलियो रीच करना और एक्सपर्टीज होनी ज़रूरी है। दो लाख कहीं म्यूचुअल फंड में डाल रखे, तीन लाख कहीं एफडी कर रखी है, दो लाख कहीं सोवरेन गोल्ड बॉन्ड में डाल रखे, एक लाख कहीं गोल्ड ईटीएफ में डाल रखे, दो लाख बिटकॉइन में डाल रखे, एक लाख किसी को उधार दे रखा है, सारा खिंड बिंड कर रखा है अपना पैसा, कुछ है कुछ लायक नहीं, कहीं पहुंच नहीं रहे। और यही काम पापा जी ने कर रखा है, ये मम्मी जी ने, ये बेटा वन, ये बेटी टू, ये साली साला, जो I don't know जो भी कॉम्बिनेशन है। आप अपने एसेट्स बनाओ भाई और जोड़ो पैसा, टारगेट मिलेगा आपको। लोग कहते नहीं नहीं ईएमआई आ जाएगी, इंटरेस्ट रेट है, ये है वो है, मैं तो एसआईपी, एसआईपी पे कनपट्टी पे बंदूक खान लगती है, मार्केट तीस परसेंट गिरते है, एसआईपी बंद हो जाती है। करने वाले तो बनो एसआईपी। और फिर लोग क्या कहते हैं, एसआईपी करके क्या करोगे, फिर भी घर ही खरीदोगे, नहीं तो करोगे क्या? एसआईपी करके क्या बेटी की शादी में लगा दोगे पैसे पचास लाख एक करोड़, वो वाले टाइम तो रहे ही नहीं। शादियां पचास लाख लगी, पचास दिन नहीं चल रहे। शादी का खर्चा जीरो कर लो सारे के सारे अपने बच्चों का। बोल भाई एक रुपया नहीं लगाते शादी में, घर ले ले, घर के पैसे ले ले, थोड़ा ले ले, सारे कपल लेने को तैयार है। हाँ पापा जी कर दो, पर वो मम्मी जी हम इतनों का खा के आए थे, ये समाज में कुछ करना भी होता है। अबे समाज की फिक्र है या अपने बुढ़ापे की फिक्र करो?
क्योंकि पुतिन यूक्रेन पे अटैक आपकी समाज में स्टैंडिंग देख के नहीं पूछता, वो अटैक कर देता है। जो कोरोना चाइना से आता है यहाँ आता है, वो आपकी समाज की स्टैंडिंग पूछ के नहीं आता। आने वाले टाइम और अनसर्टन होने वाले हैं, और इस समाज की तो वैसे ही लगी पड़ी है हर जगह, ठीक है। तो ये इस पे अगर आपको पूरी क्लैरिटी चाहिए, क्योंकि थोड़ी कटुता बढ़ानी पड़ेगी, समझाना और अच्छे से पड़ेगा। नीम के लड्डू खिलाना है ये समाज को, नीम के लड्डू, ठीक है। वो जाओ वहाँ जाके ये काढ़ा वाढ़ा पीना पड़ता है ना कहीं आयुर्वेदिक वाले जाओ तो वो बड़ा क्लींजिंग बड़ी होती है, पर वो पीते टाइम बड़ा ऐसा लगता है, पर पीने के बाद ना अगला दिन, फिर उससे अगला दिन बड़ा अच्छा और लाइट फील करता है। उसी तरह कई नीम के लड्डू लेके बैठा हूँ मैं भी, आप लोगों को खाने हैं तो आप लिख दो नीम के लड्डू में N K M, N K M लिख दोगे आप लोग तो ऐसी ऐसी बातें बताऊंगा कि आपके पिताजी माताजी का बिलीफ सिस्टम अलग होगा और आपकी लाइफ निकल पड़ेगी बच्चों की, बिना आपका लाल कोई लालच आपके पार्ट में या उनके पार्ट में। आप ये चीज़ क्यों नहीं समाज समझ रहा कि ना माता पिता खराब है ना बच्चे खराब हैं। बच्चों की जो प्रॉब्लम्स हैं वो माता पिता सही कर सकते हैं, लेकिन वो किसी कारण करना नहीं चाहते या उनकी अपनी इनसिक्योरिटीज़ हैं। और माता पिता की जो इनसिक्योरिटीज़ और मैं तो कहूँगा फिनेंशियल इलिटरेसी है या किसी और टाइम ज़माने में फंसे हुए ये जो बच्चे हैं उनको इसको समझाना नहीं आता विदाउट फीलिंग कि मैं लालची हूँ। बहुत बच्चे ऐसे हैं जो मेरे से बहुत जुड़े हैं, ट्वेंटीज़ थर्टीज़ के यंगस्टर्स, कहते हैं यार हमें सब समझ में आता है आप क्या बोल रहे हो, पर बताएं कैसे? मेरे क्या मुँह से समझाओ ना, बजाय सीधा बोलने के कि आप अपनी धन दौलत हमें दे दो। ना ना ना, आप अपनी धन दौलत हमें मत दो, आपने अपनी जहाँ डालना है, एफडी डाली है तो सर्टिफिकेट आपके नाम पे, तो जब आप प्रॉपर्टी लोगे तो रजिस्ट्री में मम्मी जी का नाम आएगा ना, सुनीता देवी, विमला देवी, सरिता देवी, जो भी हैं इनका नाम, जिसका भी मम्मी का जो नाम है सर, और फोटो खींचेगी ऐसे करके, सास बहू की फोटो खिंचा दो आप एक बार फ्रेम में लेके तहसील में, मजाल है आपस में लड़ाई कर लें, इतना घनिष्ठ रिश्ता आपने कर दिया पेपर पे उनका। करके देख लो, रेमेडी बता रहा हूँ मैं आज दिवाली में, ये वाली बहुत बढ़िया रेमेडी है ये। सास बहू के नाम पे प्रॉपर्टी ले दो, दोनों की इनसिक्योरिटी गई, ये पति मुझे छोड़ देगा तो, ये मेरा बेटा मुझे छोड़ देगा तो, मेरे पति चला गया और मेरा बेटा बहू ने मुझे निकाल दिया तो, या मेरी फाइनेंशियल सिक्योरिटी, ये ये सबके दिमाग में चलती हैं। आपने इसको उस पर पानी डाल दिया, ले तुम दोनों के नाम पे, कौन किसको करके जाएगा, क्या करेगा, कर लो बिना एक दूसरे के दोबारा फोटो खिंचाए चीज़ बिकेगी नहीं।
और रेंट खाओ बैठ के। ओह मुझे थोड़ा देखो, ये बहुत ज़रूरी है समाज को जो मैं बता रहा हूँ, क्योंकि जो अपॉर्चुनिटी आती है ना रियल एस्टेट साइकिल की, वो जब तक आपको ज्ञान आएगा वो अपॉर्चुनिटी चली जाएगी या आपको रियलाइजेशन आएगा। तो जुड़े रहो। प्लैटिनम मेंबर्स को तो मैं मास्टर जी की तरह सिखा रहा हूँ, ठीक है। आपको प्लैटिनम मेंबर बनना है बनो, नॉर्मल वालों को भी सिखाने की होगी, बट देन उसमें एक लिमिटेशन आ जाती है, ठीक है, टेक्नोलॉजी की भी, टाइम की भी। तो जिसको थोड़ा ट्यूशन पढ़नी है, एक होता है ना स्कूल, स्कूल में आ गया है मास्टर ने पढ़ा दिया, कहता भाई अच्छा पढ़ना है तो ट्यूशन पे आ जा। वो कहेगा मास्टर तू ऐसा बढ़िया मास्टर है तो सारा तू यहीं क्यों नहीं पढ़ा देता, ट्यूशन पे क्या पढ़ाएगा। हाँ वो बात भी है, ठीक है, मास्टर जी को थोड़े पैसे भी कमाने, अगर ऐसा सोचना चाहते हो आप सोच लो, लेकिन in my case it is about the ease of talking, because ultimately क्या है, पब्लिक प्लेटफॉर्म पे ना <laughs> ज़बान पे थोड़ा कंट्रोल करना पड़ता है एग्जाम्पल्स पे, तो चीज़ थोड़ी मैं 80-90% मुझे लगता है समझा देता हूँ, पर जो 10% है ना वो मज़ा उसी में है, <laughs> क्योंकि असली समझ उसी से आती है। तो 90% तक तो मैं समझा पाता हूँ, मुझे ऐसा लगता है, पर वो आखिरी 10% होता है ना, तो सेंचुरी जैसे है ना 99 से एक रन से बनती है, ठीक है। एक और एग्जाम्पल देके एंड करूँगा। कोई आदमी 4 रोटी की भूख है आपकी, ठीक है, एंड 3 रोटी आपको मिल गई, भूख 4 की है, तो क्या 3 से पेट नहीं भरा आपका? भरता है भाई, 75% तो क्या, पर वो असली भूख वो एक रोटी ही पूरी करती है, और वो ना पूरी आए तो पूरी सेटिस्फेक्शन नहीं होती, अधूरापन है। तो वो चौथी वाली में उसमें ताकत है। जैसे जब गवर्नमेंट गिरानी या बनानी होती है ना, तो वो जो इंडिपेंडेंट के एमएलए होते हैं ना, तो जिससे जैसे 90 सीट है किसी प्रांत में और 46 मेजोरिटी चाहिए, तो 46वें वाले को सबसे ज़्यादा पर्क्स, प्रिविलेजेस एंड इज्जत मिलेगी, जिससे गवर्नमेंट बनेगी। फिर 47वां, 48वां, 49वां, 50वां आ जाएगा, हाँ उन्हें भी मिलेगा, लेकिन वो वाला सबसे इंपॉर्टेंट है जिससे वो ट्रांसफ़र होता है। तो ये भी एक बहुत बड़ी लर्निंग थी। एंड जब हम ये एक एक रोटी इकट्ठी कर लेते, सब एक एक लेके बैठे हैं, इंडिविजुअली प्यास नहीं बुझ रही किसी की, खाना मतलब प्यास बोल रहा हूँ, भूख नहीं मिट रही, तो ऐसे इकट्ठे करके हमने पूल कर लिया, तो एक एसेट बन गया। और इस तरह हम मल्टीपल एसेट्स बना सकते हैं, क्योंकि हर साल हमारी कुछ ना कुछ इंक्रीमेंट, तरक्की, कुछ बेटर चीज़ होती रहती है लाइफ में, ठीक है, जिन परिवारों में सब नॉर्मल ठीक ठाक चल रहा है। तो इस तरह हम मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ बना सकते हैं। At some point of time हम उसको रीस्ट्रक्चर कर सकते हैं। तो ये रीस्ट्रक्चरिंग, रीक्वायरिंग, पहले वाला बेच के हिस्सा ये करना बहुत अच्छे तरह से समझाता हूँ, और ये बहुत ज़रूरी है।
उठा के दबा के चर्चा कर रही है सारी चीज़ों में, ठीक है। धर्म पे चर्चा होती है, पॉलिटिक्स, वोट किसमें, ये कौन बनेगा, वो बनेगा, ऐसा बनेगा। आपकी लाइफ में क्या हो रहा है उससे? बिल्कुल टाइम पास कर रहे हैं। अपनी लाइफ का एजेंडा पकड़ो ना। परिवार के सारे आदमी जहाँ मर्जी भी हो, व्हाट्सएप ग्रुप कॉल पे, जूम कॉल पे, किसी पे जुड़ो और ऐसे चाय पे चर्चा करा करो कि आज का एजेंडा है हमारी उस वाली प्रॉपर्टी पे चर्चा करना और ये नई अपॉर्चुनिटी आई है और इसमें हम ऐसे ऐसे कर सकते हैं, क्या आप कितना पैसा लगाने को तैयार हैं, मैं कितना पैसा लगाऊं, अच्छा पेमेंट प्लान क्या है, फ़ायदा कैसे होगा, नाम नाम किसका लिया जाएगा, औरतों का नाम लेने से क्या फ़ायदा होगा, अच्छा इनकम टैक्स का बेनिफिट होगा, अच्छा रजिस्ट्रेशन कॉस्ट का ऐसे कम होगा, अच्छा मम्मी के नाम पे, छोटी भाभी के नाम पे, बड़ी बहन के नाम, ये वो करो यार, करो। शेयर खरीदते हो, दस लाख शेयर होल्डर हैं साथ में आपके और आपको कोई तकलीफ नहीं है। कहीं पे भी आप रहते हो, सोसाइटी में रहते हो, वो सारी लैंड पाँच सौ लोग और भी ओन करते हैं, आपको कोई तकलीफ नहीं है, ठीक है। आप बिल्डर फ्लोर में रहते हो, ऊपर कोई रहता है, नीचे कोई रहता है, आपको कोई तकलीफ नहीं है, ठीक है। आप बस में बैठ के जाते हो, पचास लोग और बैठ के जा रहे हैं, आपको कोई तकलीफ नहीं है। जहाज़ में बैठ के जाते हो, वन एट्टी लोग और बैठ के जा रहे हैं, आपको कोई तकलीफ नहीं है। तो हर जगह शेयरिंग तो हो ही रही है ना। म्यूचुअल फंड में लेते हो, नैव आपको मिल रहा है, यूनिट किसी और को भी है, सबको यूनिट बनी हुई है। तो इसमें क्या है, एक रजिस्ट्री, उसमें दो तीन लोगों की फ़ोटो, दो कर लो या तीन कर लो, उससे ज़्यादा रायता हो जाता है, ठीक है। दो या तीन लोग कर लो परिवार के, दो बच्चे, बीवियां, उनके हस्बैंड्स, कॉम्बिनेशन कर लो, जहां से इनकम टैक्स में सबसे ज़्यादा फायदा हो। तो लंबा ज़रूर हुआ, पर आइडिया कैसा है, यूनिक आइडिया है या नहीं है, प्लीज़ बताइएगा। Thank you very much.